हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, ईमेल्स आ रहे थे कि फ्री में मुझे वेबसाइट बनानी है, ecommerce website बनानी है, अपना स्टोर बनाना है और ऑनलाइन सेलिंग करना है। मैं आपको बता दूं, आज की डेट में अगर आप इंडिया में ecommerce करते हैं या करने का मन बना रहे हैं तो आप किसी भी ecommerce मार्केट प्लेस पे जा सकते हैं। amazon, flipkart, Meesho, JioMart, Snapdeal, ONDC, कहीं भी सेल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको इंडिया में लॉन्ग टर्म तक ecommerce करना है तो आपको अपना ब्रांड वैल्यू बनाना पड़ेगा, ब्रांड को बिल्ड करना पड़ेगा, जिसमें आपकी ecommerce website का रोल सबसे ज़्यादा रहने वाला है। अगर आपके पास अपनी ecommerce website है तो आप उससे ऑनलाइन सेलिंग कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ आप अपनी ecommerce website बना के अपने जितने भी market places like Amazon, Flipkart, Meesho पे सेल कर रहे हैं, वहां पे मैन्युफैक्चरर इंफॉर्मेशन, पैकर इंफॉर्मेशन में आप अपनी वेबसाइट को इंटर कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, वहां से भी आपको ट्रैफिक मिलेगा। साथ ही साथ वो सारे कस्टमर्स जो डिफरेंट मार्केट प्लेसेस पे परचेजिंग कर रहे हैं, जब वो गूगल पे आपकी ब्रांड को सर्च करते हैं, आजकल जो यंग जनरेशन के लोग हैं, जो जेन जी के लोग हैं, वो गूगल पे कई बार ब्रांड को भी देखते हैं, तो जब आपकी वेबसाइट बनी होगी तो एक अलग वैल्यू, एक अलग ब्रांड वैल्यू बन के आती है। भले ही आप उस वेबसाइट से फ्रीक्वेंट ऑनलाइन सेलिंग नहीं कर रहे हो, लेकिन आपकी वेबसाइट कस्टमर कॉन्फिडेंस को बढ़ाने में बहुत मददगार होती है और इससे कस्टमर कन्वर्जन रेट भी बढ़ता है, कस्टमर ट्रस्ट भी बढ़ता है। साथ ही साथ स्टार्टिंग के दौर में आप अपनी वेबसाइट पे सीओडी ऑप्शन इनेबल करके बहुत सारे ऑर्डर्स भी गेन कर सकते हैं। आप थोड़े Google ads, Facebook ads, social media ads चला के ज़्यादा ट्रैफिक अपनी वेबसाइट पे ला सकते हैं, क्योंकि amazon, flipkart, मीशो, जियो मार्ट ये सब मार्केट प्लेसेस हैं। यहाँ पे लगाम आपके हाथ में नहीं है, लगाम उनके हाथ में है, जब खींचेंगे आपका गेम ओवर हो जाएगा। लेकिन अगर आप अपनी ecommerce website को इन पैरेलल ले, लेके चलेंगे तो कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ecommerce website सारे तरीके से आपको फायदा पहुंचाने वाली है। अब इस वीडियो में मैं आपको लाइव सब कुछ करके दिखाने वाला हूं, रनिंग वेबसाइट बना के दिखाने वाला हूं और आपको बहुत मजा आने वाला है। आपको कोई कोडिंग की जरूरत नहीं है, कोई नॉलेज की जरूरत नहीं है। अगर आपको अपना मोबाइल चलाना आता है, जो कि आजकल सबको आता है, बहुत आसानी के साथ आप अपनी ecommerce website लगभग फ्री में बना करके, लगभग फ्री मतलब कुछ चीजें, कुछ पैसे आपको कहीं देने पड़ सकते हैं जो मैं बताऊंगा, अदरवाइज कुछ भी कहीं नहीं देना है। लगभग सारी चीजें फ्री होने वाली हैं और इसके लिए मैं कोई पैसे आपसे चार्ज नहीं कर रहा हूं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए रहेगा क्योंकि ये मेरी ड्यूटी है। आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे because सी मैं एक कंप्यूटर साइंस इंजीनियर हूँ। I did BTech, MTech, bachelor and as well as masters in computer science and engineering.
मैंने बहुत सारा काम किया है, मुझे सब कुछ मालूम है ये चीज़ें कैसे बनती हैं, इसीलिए मैं आपको इसको बता पा रहा हूँ। और याद रखना, कुछ भी कोड नहीं करना है, मैं बिल्कुल रनिंग वेबसाइट आपको बना के दिखाऊंगा। और इस बार तो मैं स्टार्टर टेम्पलेट भी लेके आया हूं कि आपको कुछ भी ना करना पड़े। तो चलिए देर किस बात की, इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिएगा। सबसे पहली बात, आपको ecommerce website बनाना है। कुछ टर्म्स हैं जिनको आप दिमाग में रख लीजिए, कोई भी कंफ्यूजन आपको नहीं होगा। जब आप ecommerce website बनाने जाते हैं, दो चीज़ों की आपको पहले ज़रूरत पड़ती है, डोमेन एंड होस्टिंग। डोमेन क्या है? ये आपकी वेबसाइट या आपका यूनिक नेम है जो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड आपको असाइन होता है। फिर जब तक वो डोमेन आपके पास में रहेगा, कोई उस डोमेन को यूज नहीं कर सकता है, क्योंकि डोमेन आपका यूनिक आइडेंटिटी है, यूनिक नेम है, जिसके थ्रू लोग आपको सर्च करेंगे। अब वो dot com, dot in, dot co dot in, dot O R G आप किसी में ले लीजिए, कोई भी एक्सटेंशन आप ले लीजिए। उसके बाद दूसरा आपको चाहिए होस्टिंग, क्योंकि एक बार आपने अपनी वेबसाइट के लिए डोमेन परचेज कर लिया तो उसका होस्ट भी तो चाहिए। उसका होस्ट मतलब वो चलेगी कहाँ पे, उसका डेटाबेस कहाँ पे रहेगा, मतलब आपको एक होस्टिंग प्रोवाइडर भी चाहिए होगा। जब आप इंडिया के सबसे अच्छे होस्टिंग प्रोवाइडर्स को चूज कर लेंगे तो आपके पास अब डोमेन हो जाएगी, होस्टिंग हो जाएगी। एक बार जब आप होस्टिंग ले लेंगे तो उसके बाद आपको सी पैनल पे शिफ्ट कर दिया जाता है, जहां से आप डोमेन रिन्यू कर सकते हैं, होस्टिंग रिन्यू कर सकते हैं, मल्टीपल डोमेन ले सकते हैं, मतलब सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हैं। उसको बोलते हैं सी पैनल, ठीक है ना। तो सी पैनल क्या होता है, जहां से हम सारा अपना डोमेन, होस्टिंग की सेटिंग्स वगैरह कंट्रोल कर लेते हैं। उसके बाद एक टर्म्स आने वाला है CMS, कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम, क्योंकि आपने डोमेन ले ली, आपने होस्टिंग डिसाइड कर दिया कि हमारा डेटाबेस, हमारा होस्ट कौन है। उसके बाद इन सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए, मतलब आपकी पूरी वेबसाइट को मैनेज करने के लिए कोई मैनेजमेंट सिस्टम भी तो आपको चाहिए होगा, जिसको बोलते हैं कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम। और मैं यूज करने वाला हूं WordPress, क्योंकि WordPress से अच्छा बिगिनर के लिए कुछ भी नहीं है। अब इसके बाद मैं एक वर्ड यूज करूंगा, थीम। थीम क्या है? ये आपकी वेबसाइट का लुक एंड फील डिसाइड करती है, जिसमें बहुत सारे टेम्पलेट्स होते हैं, सीएसएस होती हैं। मतलब जितनी बढ़िया आपकी थीम होगी उतना अच्छा आपकी वेबसाइट का लुक एंड फील रहने वाला है। उसके बाद एक वर्ड मैं यूज करूंगा, प्लगइन। प्लगइन क्या होते हैं? ये स्मॉल सॉफ्टवेयर्स होते हैं, एड ऑन सॉफ्टवेयर्स होते हैं, जो आपको एडिशनल फंक्शनैलिटीज प्रोवाइड करते हैं आपकी वेबसाइट में। क्यों? क्योंकि हम कोडिंग तो करेंगे नहीं, हमको जो चीज चाहिए होगा उसकी फ्री प्लगइन हम लेंगे और उसको अपने वेबसाइट पे इंस्टॉल करेंगे, बस काम खत्म आपका।
ठीक है ना। ये मैं पहले इसलिए बता दे रहा हूं, अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहने वाला है। तो चलिए स्क्रीन पे सब कुछ लाइव देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको एक भी पैसा किसी को नहीं देना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने एक लिंक आपको दिया है जो आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, पिन कमेंट में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करके आपको hostinger पे आना है। अब आप कहेंगे कि मैंने hostinger ही क्यों चूज किया है। hostinger इंडिया का इस समय one of the best hosting provider है, बहुत सस्ता है, बिगिनर फ्रेंडली है, बहुत ज़्यादा इधर उधर नहीं है, कुछ भी नहीं करना होता है, सब कुछ बहुत इजी वे में मैनेज हो जाता है। और साथ ही साथ चूंकि मैंने hostinger से बात की है, मैं आपको जब आप लिंक पे क्लिक करके हमारे दिए गए लिंक से आप यहाँ पे आएंगे, एक कूपन मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि ये जितने डिस्काउंट चला रहे हैं उसके अलावा भी आपको बहुत बड़ा डिस्काउंट देगा, जिससे आप अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं। क्योंकि इस वेबसाइट मेकिंग सीरीज में अब आपको कहीं एक रुपए नहीं देने हैं, सिर्फ आपको अपनी होस्टिंग परचेज कर लेना है, क्योंकि होस्टिंग तो आपको खरीदनी ही पड़ेगी, वो कभी फ्री में नहीं होती है। बाकी सारी चीज़ें जो मैं बताने वाला हूं वो सब फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाली है। इसके अलावा आपको एक रुपए नहीं देना है और मैं तो आपसे एक भी पैसे नहीं ले रहा हूं। इस बार मैं आपको लाइव सब कुछ बना के दिखाने वाला हूं, क्यों इस समय आपके लिए ecommerce website की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। यहां पे आने के बाद hostinger पे आप आ चुके हैं, ये one of the best hosting provider है। यहाँ पे बहुत सारी सेल्स चल रही है, ठीक है ना, देखो यहाँ दिखाता रहता है। नीचे की तरफ आइएगा, यहाँ पे देखिए प्लान्स मेंशन है। देखिए business और क्लाउड ये उनके लिए है जो कि ऑलरेडी बड़े ब्रांड्स हैं, जिनके पास बड़ा ट्रैफिक है, जो कि आप में से ज़्यादा लोग स्मॉल या मीडियम स्केल बिजनेसमैन हैं जिनके पास शायद वेबसाइट नहीं है, तो अभी आपके लिए प्रीमियम बेहतर रहेगा। जब ट्रैफिक आने लगे, सेल्स आने लगे, तो आप माइग्रेट कर लीजिएगा आगे के प्लान्स में। सिंगल आपके लिए नहीं है क्योंकि आप ecommerce website चलाने जा रहे हैं, ये उतना ट्रैफिक का लोड ही नहीं ले पाएगा, क्रैश कर सकता है। आपके लिए बेहतर कौन सा है? प्रीमियम। यहाँ पे फायदे बहुत सारे हैं। आपको 100 वेबसाइट मतलब आप 100 सब डोमेन बना सकते हैं, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस आपको मिलेगी, 100 जीबी एसएसडी मिलेगी आपको, ठीक है ना, बहुत तेज अच्छी बहुत फास्ट हार्ड डिस्क होती है ये। उसके बाद यहाँ पे weekly backup, free email, unlimited free SSL मिल रहा है और मेन आपको फ्री डोमेन भी मिल रहा है, एक साल के लिए आपको फ्री डोमेन मिल रहा है। तो चलिए ये चूज करते हैं। मैं भी आपके साथ वेबसाइट बनाऊंगा तो मैं भी आपके लिए पेमेंट करके मैं खुद परचेज कर रहा हूं डोमेन होस्टिंग, जिससे मैं आपको सब कुछ बता पाऊं। अदरवाइज मेरे पास मेरी वेबसाइट है, वहां से बताऊंगा, आपको उतना समझ में नहीं आएगा, क्योंकि फिर शुरुआत से कैसे मैं उसको रीसेट तो कर नहीं सकता, मेरी रनिंग वेबसाइट है, ट्रैफिक आता है उस पर। तो मैं खुद यहाँ से आपको ये सारी चीज़ें लाइव करके दिखा रहा हूँ, जिससे आपका काम आसान हो जाए। अब यहाँ पे आने के बाद ये आपसे कह रहा है कि आप चूज करो कि आपको कितने महीने वाला प्लान चाहिए।
हमेशा याद रखिए, ये चाहे hostinger हो या कोई और होस्टिंग प्रोवाइडर हो, जितने ज़्यादा महीने का प्लान आप लेते हैं उतना आपको सस्ता पड़ता है और उतना आपके लिए बेहतर रहता है। क्यों? अब आपने मान लो 12 महीने का ले लिया, उसके बाद आपको रिन्यू करना पड़ेगा और जब आप रिन्यू करोगे तो कोई भी होस्टिंग प्रोवाइडर हो वो थोड़े ज़्यादा पैसे लेता है। इसीलिए शुरुआत में ही जितना ज़्यादा से ज़्यादा ले पाओ उतना बेहतर रहता है। बाकी आपका पॉकेट क्या है, क्या अलाउ करता है वो आप देख लीजिएगा। इनमें से आप कुछ भी ले लीजिए। मान लीजिए आपको लगता है कि ये 48 मंथ है, इसमें सबसे बेहतर क्या है जो उन्होंने होम पेज पे दिखाया हुआ है कि इस समय जो लोग 48 मंथ का प्लान ले रहे हैं उनको 2 महीने अपनी तरफ से ये फ्री दे रहे हैं। ओवरऑल कैलकुलेशन आप करेंगे तो मात्र एक सौ उनतालीस रुपये पर मंथ में आपको होस्टिंग मिल जा रही है, वो भी प्रीमियम होस्टिंग। तो आपको क्या चाहिए? अदरवाइज आपके पास बजट नहीं है तो आप नीचे भी आ सकते हैं और 24 महीने का ले सकते हैं। एक महीने का कोई मतलब नहीं, 12 महीने बहुत महंगे पड़ेंगे आपको, तो आप 24 या 48 जो आपको आपका बजट हो आप अपने हिसाब से देख लीजिए। यहाँ साफ लिखा है कि पहले साल के लिए डोमेन भी इनकी तरफ से आपको फ्री दिया जा रहा है, आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए यहाँ पे मैंने ये चूज कर लिया, ठीक है ना। ये चूज करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपना एक hostinger सी पैनल अकाउंट बनाना है, जिससे आपका पूरा कंट्रोल पैनल मैनेज होने वाला है। आपको अपना ईमेल एड्रेस, पासवर्ड यहाँ से देना है। याद रखिए ये ईमेल और एड्रेस, जो ईमेल एड्रेस और जो पासवर्ड है ये सी पैनल का है, मतलब जो हमारा hostinger का कंट्रोलर है। अभी हम कोई wordpress वगैरह की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। तो सिंपली चलिए ईमेल एड्रेस पासवर्ड यहाँ पे मेंशन करते हैं और मैं अपना ईमेल एड्रेस पासवर्ड यहाँ पे मेंशन करता हूँ, आप अपना मेंशन यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यूजर आईडी और पासवर्ड आप अच्छे से लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा कि आपने क्या डाला हुआ है। उसके बाद मैं लॉगिन कर चुका हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैं साइन अप कर चुका हूँ। फिर नीचे आते हैं, मान लीजिए मैंने 24 मंथ्स का प्लान लिया हुआ है। यहाँ पे बहुत सारे मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन हैं आपके पास में। तो अगर आप ये 24 मंथ्स वाला प्लान लेते हैं तो ये आपको मात्र चार हज़ार दो सौ छियानवे रुपये में पड़ रहा है, जो कि वैसे तो चौदह हज़ार तीन सौ छिहत्तर का है, पूरा डिस्काउंट हो जा रहा है। पहले साल के लिए आपको डोमेन फ्री मिल रही है, तो आपको कोई पैसे नहीं देने हैं। प्राइवेसी प्रोटेक्शन भी आपको फ्री में दिया जा रहा है। यहाँ पे अपना सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिलअप करना है क्योंकि आप होस्टिंग खरीदने जा रहे हैं, तो ये सारा डेटाबेस जो भी आपका डेटा है यहाँ पे आप इसको रखिएगा। 70% अभी ये डिस्काउंट आपको दे रहे हैं, ये आ, इतने आपका डिस्काउंट हो गया, ये इतने टैक्स लग रहे हैं और टोटल ये इतना पैसा आपको देना है। लेकिन आप घबराइए नहीं, आपको मैं एक कूपन कोड देता हूँ, वो आप किसी प्लान पे लगा सकते हैं, 12 महीने, 24 महीने, 48 महीने, सब जगह काम करेगा, काफ़ी पैसे बचाने वाला है। तो चलिए यहाँ पे एक कूपन कोड आपको इंटर करना है, मैं इसको कट करता हूँ। यहाँ पे आपको कूपन कोड लिखना है एच ए टेन और एच ए टेन लिखने के बाद इसको अप्लाई कर देना है। जब आप अप्लाई करेंगे तो देखिए पाँच सौ रुपये लगभग 500 से ज़्यादा रुपए आपके कम हो गए। अब सोचिए इतना डिस्काउंट hostinger आपको दे रहा है, इस कूपन से आपके 500 रुपए और कम हो गए, सिर्फ 4500, मतलब, मोटा मोटा छियालीस सौ रुपए में आपका ट्वेंटी फोर मंथ, मतलब दो साल आपका चलेगा आपकी वेबसाइट और होस्टिंग। तो बहुत अच्छी चीज़ें हैं ये। अब आपकी मर्जी, जो आपका पॉकेट अलाउ करे उसके हिसाब से आप यहाँ पे पेमेंट करके आगे बढ़िए। मैं भी यहाँ पे पेमेंट करके आगे बढ़ता हूँ। जैसे ही आप पेमेंट करेंगे, पेमेंट करने के बाद आपके पास ये पेज आएगा। मैंने भी पेमेंट कर ली है, वो चीज़ें मैं आपको दिखाया नहीं क्योंकि वहाँ पे कार्ड डिटेल्स वगैरह होती हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें आपसे hostinger पूछ रहा है सी पैनल में जाने के लिए, पूछ रहा है कि भाई वेबसाइट आप किसके लिए बना रहे हैं, तो ये हम अपने business के लिए बना रहे हैं, ठीक है। आप इसको नेक्स्ट स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है अगर आप इनका आंसर नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। फर्स्ट टाइम वेबसाइट बना रहे हैं, यस फर्स्ट टाइम बना रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं, इससे थोड़ा आपको फ़ायदा हो जाएगा, ये आपके लिए कस्टमाइजेशन कर देगा। वेबसाइट टाइप क्या है, ऑनलाइन स्टोर है हमारा, ठीक है, ऑनलाइन स्टोर हम बना रहे हैं। नेक्स्ट, उसके बाद कौन सा सीएमएस हम यूज करेंगे, हम WordPress यूज करने वाले हैं क्योंकि इससे बेहतर कुछ भी नहीं है। WordPress हमने सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद अब आपको यहाँ पे WordPress सिलेक्ट करने के बाद, क्योंकि WordPress हमारा सीएमएस रहने वाला है जहाँ पे हम पूरी वेबसाइट की डिजाइनिंग करेंगे, यहाँ पे आपसे एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल और पासवर्ड पूछा जाएगा, मतलब आपको यहाँ से बनाना है। याद रखना ये ईमेल और पासवर्ड ये आपका WordPress का है, जो आपने पेमेंट के पहले इंसर्ट किया था वो आपके सी पैनल का है, hostinger का है, और ये WordPress का है। दोनों सेम रह सकते हैं, ज़्यादा अच्छा है दोनों सेम आप कर लीजिएगा, ज़्यादा आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए मैं इंसर्ट करता हूं पासवर्ड। यहाँ पे एक पासवर्ड इंसर्ट करने के बाद अब मुझे याद है मैंने क्या पासवर्ड यहाँ पे इंसर्ट किया है। देन हम नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ये थीम के लिए पूछ रहा है। देखो मैं जो बनाने वाला हूँ ecommerce website, वहाँ पे मैं एक प्री डिफाइंड टेम्पलेट यूज करूंगा जो कि एस्ट्रा पे बना हुआ है। एस्ट्रा बहुत बेहतरीन थीम है ecommerce वेबसाइट्स के लिए, तो ये फ्री है, यहाँ पे कोई पैसा नहीं देना है। तो चलिए हम एस्ट्रा यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं। अगर मैं इसको स्किप कर दूं तो ये सारी चीज़ें हमको मैनुअली करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। तो मैं स्किप नहीं कर रहा हूँ, मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या कर रहा है, launch your website faster and smoother with our plugin selection. ये प्लगइन्स हैं जो ऑलरेडी ये आपको इंस्टॉल करके यहाँ पे दे देगा, लेकिन मैं आपसे कहूँगा यहाँ पे आपको नो करना है। मैं जो प्लगइन आपको बताऊंगा आपको वही इंस्टॉल करना है, तो ज़्यादा वेबसाइट आपकी स्लो नहीं होगी क्योंकि उस पर ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा।
नेक्स्ट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे व्हाट्स योर वेबसाइट नेम, यहाँ पे अपने को डोमेन क्लेम करना है जो एक साल के लिए हमको फ्री मिला हुआ है। अब जैसे यहाँ पे आपका जो ब्रांड है, जो आपका स्टोर फ्रंट है, जो आप नाम उसका डिसाइड करिए हैं, उसी के हिसाब से आपको यहाँ पे डोमेन लेना है। E com shop dot com I think claim है, हाँ क्लेम कर लिया गया है, ये नहीं मिलेगा आपको। इसीलिए ये कहा जाता है कि वेबसाइट बाद में बनाएं बट डोमेन पहले लेके रख लें, कई बार मिलता नहीं है। अब जैसे ये नहीं मिल रहा है मुझे, तो e com shop dot com नहीं मिल रहा है। मैं तो इसलिए ये पूरा परचेजिंग किया हूँ कि मैं आपको सब कुछ करके दिखा पाऊँ, अदरवाइज मैं तो कोई नाम डिसाइड कर लूंगा क्योंकि ये मेरी डेमो वेबसाइट रहने वाली है। Business onset dot com available नहीं है, रजिस्टर्ड हो चुका है। Business onset dot in available है, ठीक है। अब अगर इसमें थोड़ा चेंज कर लें हम लोग, business ONSET, आपको भी ऐसे देखना पड़ेगा, मे बी आपको तुरंत मिल जाए डॉट कॉम, अदरवाइज में भी अगर रजिस्टर्ड हो तो फिर आप डॉट इन की तरफ जा सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम खास नहीं आने वाली है। अब यहाँ पे business onset डॉट कॉम नहीं मिल रहा है, business onset solutions S O L U, मैं इसको टाइप कर रहा हूँ, देखता हूँ अब तो मिलने जा, मिल जाना चाहिए। मैंने इसका नाम रख दिया business onset solutions dot com. मैंने जानबूझ के ऐसा रखा है क्योंकि ये मेरी डेमो वेबसाइट है। चलिए ओके है, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, रजिस्ट्रेशन को फिनिश कर देते हैं। ये चीज़ें आप बाद में भी एड्रेस वगैरह चेंज कर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। इस समय hostinger सी पैनल अपना काम कर रहा है। याद रखना सी पैनल को लोग एच पैनल भी कहते हैं, दोनों चीजें सेम हैं, चाहे वो सी पैनल हो या एच पैनल हो, एक ही बात है, आपको कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आगे पूछ रहा है कि आपकी टारगेट ऑडियंस कहाँ पे है, स्पेशली अभी तो हम इंडिया में हैं, इंडिया के लिए बना रहे हैं। चलिए इंडिया चूज करते हैं। मैं आपको फिर से बता दूं, आप पहले ही इन चीज़ों को स्किप कर सकते थे और मैनुअली ये सारा काम कर सकते थे, लेकिन चूंकि अच्छा सा इंटरफेस बना हुआ है तो आप मेरे साथ करते हुए चले तो अच्छा रहेगा। इस समय जो हमारा सीएमएस है, जिसको हम WordPress चूज किए हुए हैं, आप देखो WordPress आपकी वेबसाइट पे इंस्टॉल हो रहा है। अगर इस सेटअप को हम स्किप कर देते तो फिर हम जाके वहां से WordPress वगैरह को इंस्टॉल करते सी पैनल में जाके, तो वहां जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे WordPress खुद ही इंस्टॉल हो रहा है। एक बार WordPress यहाँ पे इंस्टॉल हो जाए तो आपका CMS content management system ready हो जाएगा, जहां पे हम अपनी पूरी वेबसाइट को मैनेज करने वाले हैं, बनाने वाले हैं। क्योंकि ये hostinger है, ये सिर्फ एच पैनल है या सी पैनल है, जहां पे आप, आप अपनी सेटिंग्स, डोमेन, होस्टिंग, ये सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हैं। यहां से वेबसाइट नहीं बनती है, बट एक बार आपके डोमेन पे WordPress इंस्टॉल हो जाए फिर हम आगे की तरफ प्रोसीड करेंगे। देखिए हमारा जो डोमेन है वहां पे WordPress इंस्टॉल हो चुका है। ये हमारा एच पैनल है या सी पैनल है hostinger का। देखो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पे आप अपना डेटाबेस, फाइल मैनेजर, यहाँ पे डोमेन्स का ऑप्शन है जहाँ पे आप जाके बहुत सारे सब डोमेन, हंड्रेड सब डोमेन बना सकते हैं, कभी आगे देखेंगे। ये मेरा डोमेन है business on set solutions dot com, ये मैंने लिया हुआ है क्योंकि business ONSET नहीं मिल रहा था। ये इंस्टॉल हो गया है। अब देखिए एसएसएल ऑटोमेटिक इनेबल कर दिया गया, क्योंकि एसएसएल नहीं होगा तो लॉक का साइन बन के नहीं आएगा। एक बार एसएसएल आपको मिल गया, क्योंकि hostinger आपको फ्री में देता है एसएसएल, तो उससे क्या होगा, हैकर्स आपके डेटा को हैक नहीं कर पाएंगे, हैक भी कर लेंगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे। अब चलिए एक बार चलते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर और वहां से हम WordPress पे लॉगिन करते हैं। ये देखिए business ONSET है, अब इसको क्लिक करते हैं और ओपन करते हैं, देखते हैं क्या है। अभी फिलहाल यहाँ पे एक सैंपल पेज है इस वेबसाइट पे। अभी देखो यहाँ पे कुछ भी नहीं है, business onset solutions dot com. अब मुझे WordPress पे जाना है, हम यहाँ से भी जाके WordPress पे जा सकते हैं। ज़्यादा अच्छा है कि आप आपका जो डोमेन है उसके आगे ये स्लैश लगा करके आप लिखिए W P dash admin, W P dash admin, dash को हाइफन भी बोला जाता है। जैसे ही आप डब्ल्यू पी डैश एडमिन लिखेंगे वैसे ही आप इसके WordPress वाले पेज पे आएंगे। अब यहाँ पे जो ईमेल आईडी और पासवर्ड मांगा जा रहा है वो WordPress वाले का मांगा जा रहा है जो हम लोगों ने बनाया हुआ है। तो चलिए मैं यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ। याद रखना ये एच पैनल का पासवर्ड नहीं है, एच पैनल आपका ये है जहां से आप अपनी डोमेन और होस्टिंग आप कंट्रोल कर सकते हैं। मेन आपका ये है सीएमएस WordPress जो है हमारा, ये आपका यहाँ पे आईडी पासवर्ड मांगा जा रहा है। दोनों आप सेम रख सकते हैं, दोनों अलग-अलग भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं रिकमेंड करूंगा आप सेम रखेंगे तो ज़्यादा भूलेंगे नहीं, कंफ्यूज नहीं होंगे। तो चलिए हम अपने WordPress पे आ चुके हैं, पासवर्ड को सेव कर लेते हैं, बार बार कौन टाइप करेगा। अब ये जो पेज है आपका, ये WordPress का होम पेज है, आपके सीएमएस का होम पेज है। सारी चीजें हम यहीं पे करने वाले हैं। अभी देखना चुटकी में आपकी वेबसाइट बन जाएगी और आपको यकीन भी शायद ना हो कि इतनी जल्दी ecommerce website कैसे कोई बना सकता है। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे business onset solutions dot com है, इसको चलो मैं एक न्यू पेज पे यहाँ पे ओपन कर देता हूँ, जिससे आपको यकीन रहे कि हाँ बन भी सकता है कि नहीं। अभी देखो यहाँ पे सिर्फ एक सैंपल पेज आपको दिखाया जा रहा है और कुछ भी ऐसा वेबसाइट जैसा नहीं है। चलिए आपको फटाफट हम ecommerce website बना के दिखाते हैं। अब यहाँ पे जो आपका एच पैनल है या सी पैनल है, इसका काम खत्म हो चुका है, इसको आप बंद कर सकते हैं। सिंपली आप देखो यहाँ पे डोमेन, होस्टिंग, ये सारी चीजें आप कंट्रोल कर सकते हैं, बिलिंग है, ये सब कुछ आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। अब आप इसको लॉग आउट कर सकते हैं क्योंकि अब इसका यहाँ पे कोई रोल नहीं रह गया है। चलो इसको क्लोज कर देते हैं, क्योंकि इसलिए मैंने पहले आपको बता दिया कि एच पैनल या सी पैनल आप अलग चीज है, WordPress जो हमारा सीएमएस है ये अलग चीज है। बहुत लोग इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं।
चलिए इस समय हम WordPress पे आ चुके हैं, आपको अपनी वेबसाइट हम बना के दिखाते हैं। सबसे पहला काम आपको क्या करना है जब आप इस पेज पे आ जाएंगे, वैसे इस पेज पे आने के बहुत सारे तरीके हैं, जैसे मैंने सब बनाया वैसे भी कर सकते हैं, स्किप करके भी हम यहाँ पे आ सकते थे। अब यहाँ पे क्या है, सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद परमा लिंक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे पोस्ट नेम सेलेक्ट कर देना है, जिससे जिस पेज को हम डिजाइन करें उस पेज का नाम यहाँ पे लिख के आए। ये इजी रहता है गूगल पे रैंक कराने के लिए भी। अब एक बार देखिए मेरा सेव हो गया परमा लिंक। इसको सेव करने के बाद आपको जाना है कहाँ पे, प्लगइन में, और आपको एक न्यू प्लगइन इंस्टॉल करना है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। यहाँ पे देखो सर्च बार है, यहाँ पे हमको सर्च करना है एलिमेंटर। एलिमेंटर क्यों? एलिमेंटर फ्री है, इनका प्रो वर्जन भी है, लेकिन फ्री में ही आपका सारा काम हो जाता है, क्योंकि आपको एलिमेंटर में क्या है कि कोई चीज़ डिजाइन भी करना है तो सिर्फ ड्रैग ड्रॉप करना है, कोई मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है, बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे देखो ये, ये वाला जो है इसको आपको इंस्टॉल करना है बाय elementor डॉट कॉम। तो इंस्टॉल नाउ पे आपको क्लिक करना है। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करने के बाद एक बार ये इंस्टॉल हो जाए देन आपको इसको एक्टिवेट करना रहेगा। इस समय इंस्टॉल हो रहा है। एलिमेंटर प्रो वर्जन भी आता है, बट आपको प्रो लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, पैसा देने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक बार आपने होस्टिंग के लिए पे कर दिया, दैट्स इट, वही आपके लिए काफ़ी है। इसके बाद अब आपको एक रुपए भी इसमें कहीं भी लगने वाला नहीं है, सब कुछ मैं फ्री में आपको करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे आपकी प्लगइन इंस्टॉल हो गई, इसको एक्टिवेट कर देते हैं। अब एक बार एलिमेंटर एक्टिवेट हो जाए तो क्या करना है ये मैं आपको बताने वाला हूं। ये एक प्लगइन है, याद रखना, जो मैंने बोला था ना प्लगइन क्या है, ये स्मॉल सॉफ्टवेयर यूटिलिटीज हैं जो आपकी वेबसाइट को एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करती हैं। कैसे, अभी आपको समझ में आ जाएगा। अब देखो इंस्टॉल प्लगइन में आपका एलिमेंटर यहाँ पे दिखने लगा हुआ है। इनेबल ऑटो अपडेट, एक साथ ही सारा सिलेक्ट करके हम ऑटो अपडेट को इनेबल कर देते हैं। क्यों? इससे क्या होगा, कोई भी प्लगइन में अपडेट आता रहेगा वो ऑटोमेटिक होता रहेगा, आपके पास ईमेल आया जाए, ईमेल आ जाएगा कि अपडेट हो चुका है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब एक न्यू प्लगइन इंस्टॉल करते हैं। अभी तक हमने एलिमेंटर इंस्टॉल किया है, बाकी जो दो प्लगइन है बाय डिफॉल्ट hostinger ने इंस्टॉल किया है। यहाँ पे अगेन आपको सर्च करना है एलिमेंटर, ठीक है, एलिमेंटर सर्च करना है और एलिमेंटर लिखने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे आपको दिखेगा स्टार्टर टेम्पलेट्स, ध्यान से देख लो, ये वाला चाहिए, वन मिलियन प्लस इसके इंस्टॉलेशन है। इस वाले प्लगइन को आपको इंस्टॉल कर लेना है।
अब ये इंस्टॉल हो जाए तो फिर आपको रियल मैजिक प्लगइन का दिखाई देगा। अब एक बार ये प्लगइन क्यों इंस्टॉल कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि मुझे तो ecommerce website बनानी ही नहीं है ना, बनी बनाई वेबसाइट लेके आना है, एडिट कर लेना है और उसको अपनी वेबसाइट बना लेना है। सिंपली इसको एक्टिवेट करना है, एक्टिवेट करना है। एक चीज देखो, अभी भी अगर मैं अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करूं, क्या है, कुछ है क्या? कुछ भी नहीं है, एक सैंपल पेज लिखा हुआ है। अब आपका जो प्लगइन है वो इंस्टॉल हो चुका है, इंस्टॉल हो गया है प्लगइन। तो जैसे ही प्लगइन आप इंस्टॉल करेंगे तो बिल्ड विद टेम्पलेट पे आपको क्लिक करना है। एलिमेंटर, चूंकि मैं एलिमेंटर के थ्रू काम कर रहा हूं, बहुत सिंपल है, फ्री में बहुत सारा काम आपको करके देगा। तो वहां से, यहाँ से आपको एलिमेंटर चूज करना है। अब ये आपको ऐसा, अ, प्री डिफाइंड टेम्पलेट देने वाला है जो एलिमेंट कंपेटेबल हो और साथ ही में आपकी थीम भी सपोर्ट कर रही हो उसको। देखो यहाँ पे नीचे आओ, आपको बहुत सारे बने बनाए ecommerce website के टेम्पलेट मिल जाएंगे। बस आप इनको लगाओ और इनके ऑप्शन को चेंज कर दो, आपकी अपनी वेबसाइट बन गई। दो मिनट भी नहीं लगता अगर इसको देखा जाए। बाकी तो आप डिजाइनिंग कुछ भी करते रहो, बनने में दो मिनट लगता है ecommerce website को। पिछली बार जब मैंने सीरीज स्टार्ट की थी तो मैं मैनुअली करके दिखा रहा था, लेकिन लोगों को लगा, मुझे लगा कि लोग उतना ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं। इस बार मैंने कहा प्री डिफाइंड टेम्पलेट से बताते हैं, बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है। ये सारा काम आप मैनुअली खुद भी डिजाइन करके कर सकते हैं, बट करने की ज़रूरत ही क्या है जब फ्री में आपको मिल रहा है। यहाँ पे ecommerce कैटेगरी आप चूज कर सकते हैं। ये जितने टेम्पलेट्स यहाँ पे दिखाए जा रहे हैं, जो प्रीमियम है वो खरीदने पड़ेंगे, जो फ्री है उन पे कुछ भी आपको नहीं देना है, आपको फ्री वाला ही यूज करना है। ये देखो ब्रांड स्टोर बहुत पॉपुलर है, ये, ये फ्री टेम्पलेट है वेबसाइट का, जो कि कोई पैसा नहीं लेता। बहुत अच्छी वेबसाइट आपकी बनेगी। चलो इसी पे बना के दिखाते हैं। एक टेम्पलेट मैं बना के दिखा दे रहा हूं। अगर आपको ये नहीं, कोई मान लीजिए अलग कैटेगरीज है आपकी और यहाँ पे देखो बहुत सारे हैं, आपको कोई दूसरा पसंद आए है, सारी चीज़ें वही, सारे ऑप्शंस वही हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो चलिए मैं इसको क्लिक करता हूं, इस पर क्लिक करिएगा आप। जब आप क्लिक करेंगे तो ये लोड होगा, आप लोड होने दीजिए। लोड होने के बाद हम इसमें आगे बढ़ेंगे। ये देखो ये कह रहा है कि अगर ये आप जो है स्टार्टर टेम्पलेट इंस्टॉल करते हैं तो आपकी वेबसाइट ऐसे दिखने वाली है। देखो कितनी अच्छी वेबसाइट है, कुछ करना ही नहीं है, बहुत सिंपल है ना, लाइट वेट है और अच्छी लग रही है, और ये हर टाइप के स्टोर के लिए काम करेगी। ठीक है, तो चलिए अभी हम यहाँ पे स्किप एंड कंटिन्यू करते हैं। आगे कलर वगैरह चेंज करने के लिए कह रहा है, कुछ भी नहीं करते हैं, जो करना होगा बाद में कर लेंगे। उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। ये सारे ऑप्शन टिक होने चाहिए, इनको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, भरना हो तो भर देना कि हाँ अपने लिए बना रहे हैं, otherwise submit and build your website पे क्लिक करना है। अब मैजिक स्टार्ट हो चुका है। इस प्लगइन का मैजिक आपको बस दिखने वाला है अभी।
इस समय क्या लिखा हुआ आ रहा है, we are building your website. इस समय ये आपकी ecommerce website को बना रहा है। उस ecommerce website को बनाने के लिए woocommerce की जरूरत होगी, क्योंकि woocommerce ही, woocommerce के बिना ecommerce तो पॉसिबल नहीं है। सब कुछ आपको फ्री में ही दे देता है। woocommerce इंस्टॉल कर रहा है, एक्टिवेट कर रहा है, वो सारी प्लगइन इंस्टॉल करेगा जो आपके इस वेबसाइट या इस टाइप की वेबसाइट चलाने के लिए ज़रूरी है। सारे टेम्पलेट इंस्टॉल करेगा। थीम हमने एक्स्ट्रा पहले से इंस्टॉल कर रखी है, नहीं भी की होती ना तो ये एक्स्ट्रा अपने आप इंस्टॉल कर देता, क्योंकि ये एक्स्ट्रा पे ही चलने वाला है। ठीक है, कुछ थोड़ा सा टाइम लेगा। एक बार ये आपकी वेबसाइट को इंस्टॉल कर दे, ये टेम्पलेट वहां पे इंस्टॉल हो जाए, सब कुछ हो चुका है, उसके बाद तो सिर्फ हमको कस्टमाइज करना है और हमारी ecommerce website हमारे पास हो जाएगी, जिसको हम आसानी से amazon, flipkart, मीशो, जियो मार्ट जैसे जितने ecommerce मार्केट प्लेसेस हैं वहां पे मैन्युफैक्चर इंफॉर्मेशन, पैकर इंफॉर्मेशन में रिफ्लेक्ट करा सकते हैं। वहां से जो कस्टमर आपके ब्रांड को वेरीफाई करना चाहे, ऑथेंटिसिटी देखना चाहे कि ब्रांड कैसा है क्या है, गूगल करना चाहे, आपकी वेबसाइट पे लैंड करेगा। उससे उसका ट्रस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है और आपका भी बहुत फ़ायदा है, क्योंकि इससे एक लॉयल्टी आपकी बढ़ती है, एक आपकी रेपुटेशन बनती है मार्केट में, क्योंकि बिना वेबसाइट के कुछ भी नहीं होने वाला। पता लगा आपने बहुत बढ़िया ब्रांड बनाया, लोग गूगल पे टाइप कर रहे हैं, उसका अता पता ही नहीं है, तो आप सोचो आप मार्केट में कहाँ तक चल पाओगे। इसीलिए वेबसाइट बनाना हमेशा बहुत ज़रूरी होता है। अभी भी देर नहीं हुई है, वेबसाइट बना लीजिए, धीरे-धीरे इस पे काम करिए, धीरे-धीरे इस पे ट्रैफिक आएगा। मैं मान लीजिए आपको अभी ऑनलाइन सेलिंग नहीं करनी है, फिलहाल आप वेबसाइट बना लीजिए, आगे आप ऑनलाइन सेलिंग करिएगा। क्यों? पहले वेबसाइट बन जाए, गूगल पे धीरे-धीरे रैंक करने लगे और एक बार रैंक कर जाए तो सारी चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं और फिर आप देखेंगे कि गूगल से भी आपको ट्रैफिक मिलेगा। ज़्यादा ट्रैफिक चाहिए, सीओडी ऑन करके Google ads, Facebook ads, social media ads, Instagram ads चला दीजिए, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आएगी। चलिए, आपकी जो वेबसाइट है वो बन चुकी है। तीन मिनट इसने लिए दिखा भी रहा है, तीन मिनट अठारह सेकंड में आपकी वेबसाइट बन चुकी है। और देखते हैं क्या बनाया इसने। व्यू योर वेबसाइट पे आप क्लिक करिए, ये देखिए आपकी वेबसाइट बन चुकी है। बस अपने को करना क्या है, ये सारे ऑप्शन एडिट कर डालने हैं अपने जैसे जो हमारे ब्रांड को मैच करेंगे, बाकी कुछ नहीं। वेबसाइट आपके सामने है, नहीं बिलीव है तो मेरा डोमेन क्या है, business onset solutions dot com. तो सिंपली फिर से मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूं। ये देखो, पहले एक सैंपल पेज आ रहा था ना, अब पूरी एक प्रॉपर वेबसाइट आ रही है और ये भी रनिंग में है। आप इस पर क्लिक करिए, क्लिक करने के बाद आप देखो ये प्रोडक्ट है, आपका डिटेल पेज, यहाँ पे जूम का फीचर है जैसे amazon flipkart पे होता है। आप इसको बास्केट में ऐड कर सकते हैं, सारी चीज़ें आगे बढ़ा सकते हैं। अभी क्या, अभी woocommerce को हमको कॉन्फ़िगर करना है तो हम आगे बढ़ेंगे, कार्ट का ऑप्शन है, सारी चीज़ें बनी हुई हैं। तो आपकी वेबसाइट अब बन चुकी है।
अब आपको करना क्या है, आपको WordPress में वापस आना है। आप इस आइकन पे भी क्लिक कर सकते हैं या आप यहाँ पे डॉट कॉम के आगे डब्ल्यू पी एडमिन लिख सकते हैं, दोनों चीज़ें हैं। आप डब्ल्यू पे क्लिक करेंगे तो आप WordPress के होम पेज पे आ जाएंगे। ये देखिए business onset solutions dot com, ये हमारा कंटेंट मैन सी एम एस का होम पेज है। अब देखो woocommerce इसने पहले से इंस्टॉल कर दिया। एस्ट्रा वैसे मैंने भी इंस्टॉल की थी, नहीं करते तो खुद कर देता टेम्पलेट। इसने एस्ट्रा यहाँ पे इंस्टॉल किया है, मैंने भी की थी तो वो दोबारा इंस्टॉल करने की इसको ज़रूरत नहीं पड़ी होगी। उसके बाद elementor भी यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस हैं जिनका आपको मतलब थोड़ा सा जान लेना चाहिए, जिससे आप इस डैशबोर्ड के फ्रेंडली हो जाओ। रही बात आपके वेबसाइट की, तो वो तो लॉन्च हो चुकी है। आप देखो business onset solutions dot com, आप कहीं भी सर्च करो, किसी भी डिवाइस पे सर्च करो, इजली ओपन हो जाएगी। और याद रखना ये थीम मोबाइल और टैबलेट फ्रेंडली भी है, ये इजली मोबाइल और टैबलेट पे ओपन होती है। बाकी कोई भी आप ये कोई भी टेम्पलेट आप चूज कर लो, मैंने ये चूज किया क्योंकि ये फ्री है, इसमें मैं चेंज करके इसको अपना बना लूंगा। बाकी कोई टेम्पलेट चूज करो, जैसा मैं बता रहा हूँ प्रोसीजर वही है, बस आपको कोई ऑप्शन यहाँ से वहाँ दिख जाएगा, कोई वहाँ से यहाँ दिख जाएगा। अभी हम इस सारे पेज को एडिट कर डालेंगे और अपने जैसा बना डालेंगे और अपनी वेबसाइट बन के रेडी हो जाएगी। वेबसाइट तो अभी भी रेडी हो गई है। अब यहाँ पे आगे इसको कस्टमाइज करने से पहले, इसको अपना लोगो वगैरह चेंज करेंगे, सारी चीज़ें चेंज करेंगे। इसको करने से पहले एक बार इसको मैं आपको समझा देता हूँ, जो मेन मेन ऑप्शन है आपको समझ में आ जाए कि ये क्या डैशबोर्ड है जिससे आपको ऑपरेट करने में आपको हेल्प मिलने वाली है। यहाँ पे ये hostinger, ये डैशबोर्ड, एस्ट्रा, ये तो ठीक है, मेन आप यहाँ से समझिए, ये तो आप जान ही रहे हैं आपकी थीम का है, डैशबोर्ड का है, hostinger का है। पोस्ट, यहाँ पे जो हम सैंपल पोस्ट या कोई पोस्ट पब्लिश करेंगे अपने वेबसाइट पे, वो यहाँ पे दिखेगी। ये मीडिया, जो भी फोटो, जितनी भी इमेजेस, जो भी वीडियोज वगैरह हम अपनी वेबसाइट पे ले आएंगे, अपलोड करेंगे, लिस्टिंग्स करेंगे, उनकी इमेजेस अपलोड करेंगे, वो सब कहाँ आती हैं? मीडिया में आती हैं। ये है पेजेज, जो आपकी वेबसाइट के पेजेज हैं। ऑल पेजेस पे क्लिक करके मैं आपको दिखा देता हूं। देखो इस थीम ने आपको सारे पेज बना के दे दिए हैं, कुछ भी नहीं करना क्योंकि woocommerce इंस्टॉल है, ये बैकएंड में चलने लगा है। मैं एक सेटिंग यहां से कर दूंगा ना, यहां से हम परचेजिंग कर सकते हैं, बात समझ रहे हैं ना। मैं एक सेटिंग करूं, अभी ये चलने लगेगा, बट अभी आपको समझ लो ये सारे पेजेस यहाँ पे बने हुए हैं। हम इसको एडिट विथ elementor, इसको एडिट कर डालेंगे, ठीक है। उसके बाद कमेंट्स, जो भी आपकी वेबसाइट पे कमेंट्स आएंगे यहाँ पे दिखेंगे। Then woocommerce आता है। Woocommerce के यहाँ सारे ऑप्शंस, चूंकि woocommerce ही है जहां से हम सारा काम करने वाले हैं। Woocommerce ही आपकी वेबसाइट में ecommerce की फंक्शनैलिटी लेके आया है। देखो ऑर्डर, कस्टमर, सारे रिपोर्ट्स, टैक्स, इनवॉइस वगैरह सब यहीं से मिलने वाली है।
उसके बाद प्रोडक्ट्स, जब आप हम लिस्टिंग करेंगे, अभी मैं ऑल प्रोडक्ट्स पे आपको दिखा देता हूं। यहाँ पे न्यू का ऑप्शन जहां से हम लिस्टिंग करेंगे, ये देखिए इतनी लिस्टिंग्स इन्होंने बाय डिफॉल्ट करके दी है, आप इनको डिलीट करके अपना करेंगे, मैं आपको करके दिखाऊंगा। ये सैंपल लिस्टिंग्स हैं जो वहाँ पे आपको दिख रही हैं वेबसाइट पे, वो यहीं से दिख रही हैं। उसके बाद एनालिटिक्स कोई मतलब नहीं अभी, एलिमेंटर से भी कोई मतलब नहीं। उसके बाद आपके नीचे काम का ऑप्शन है अपीयरेंस, यहाँ से हम थीम, मेनू, हेडर, फुटर, ये सारी चीज़ें कस्टमाइज कर लेंगे, चेंज कर लेंगे। ये प्लगइन, जहाँ से हम प्लगइन इंस्टॉल प्लगइन को देख सकते हैं, न्यू प्लगइन को इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद टूल्स, जहां से हम अपनी इस वेबसाइट को इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं दूसरी वेबसाइट पे या दूसरे प्लेटफॉर्म पे। इसके बाद सेटिंग, जहां से हम अपनी वेबसाइट्स की सेटिंग्स को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये बेसिक ऑप्शंस हैं जो आपको मालूम होने चाहिए, जिसका हम यूज करने वाले हैं। रही बात आपकी वेबसाइट की, तो आप देखिए मैं फिर से रिफ्रेश करके दिखा दे रहा हूं, आपकी वेबसाइट बिल्कुल रेडी है। ये वही प्रोडक्ट हैं जो वहां पे दिख रहे हैं और ये यही पेजेज हैं जो यहाँ पे बने हुए हैं ऑल पेजेज में। ज़्यादातर आपको पेज, प्रोडक्ट, woocommerce और ये अपीयरेंस, प्लगइन, इन्हीं में आपको ज़्यादा काम करना है, इन्हीं से ज़्यादा आपको काम लेना है। अभी क्या है, अभी डेमो वेबसाइट हमारी रेडी है। अब ये सारी सेटिंग्स में हमको चेंज करना है। हम यहाँ पे अपनी इमेजेस लगाएंगे अपने हिसाब से, जो हमारा ब्रांड स्टोर है हम उसको अपने हिसाब से यहाँ पे लिखेंगे। कैसे करेंगे, हेडर्स और ये नीचे फुटर, ये कैसे कस्टमाइज करना है, कैसे करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको अब बताने वाला हूँ। I think video बहुत ज़्यादा लेंदी हो रही है, कई बार में हमको शूट करना पड़ रहा है, तो इस पार्ट को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम इस पूरी रनिंग वेबसाइट को कस्टमाइज करके दिखाएंगे, आपकी लिस्टिंग्स करके दिखाएंगे, ये लोगो वगैरह चेंज करेंगे और woocommerce को कॉन्फ़िगर कर देंगे। उसके बाद एक पेमेंट गेटवे इंटीग्रेट करेंगे, सीओडी इनेबल करेंगे और आपको ऑर्डर करके दिखाने वाले हैं। तो आप समझ जाइए कि चुटकी में आपकी वेबसाइट रेडी हो गई, कहीं आपको एक भी रुपए किसी भी डेवलपर को नहीं देना है। तो इस तरीके से फ्री में ecommerce website बन जाती है, कहीं कुछ भी नहीं करना, एक पैसे किसी को नहीं देना है। ओनली जो आपका पैसा लगाना वो होस्टिंग के लिए लगा। मैंने भी तो होस्टिंग परचेज की आपके लिए ना लाइव, क्यों, जिससे मैं सारी चीजें आपको दिखा पाऊं, समझा पाऊं और आपको समझ में आ जाए। I hope ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। लिंक पे क्लिक करके hostinger पेज पे जाके कूपन कोड HA10 जरूर अप्लाई करिएगा, इससे आपको एडिशनल ऑफ मिलने वाला है और आपके पैसे बचने वाले हैं। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.